रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आज रात को 70 सालों के बाद दिखेगा ज्येष्ठ पूर्णिमा का चाँद। चार राशियों की लगने वाली है लॉटरी। जी हाँ, Namaskar Dosto Jaimatadi. Swagat Hai Aaapka humare Channel में। दोस्तों, आज की रात है पूर्णिमा की रात, वह भी ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा, जो कि साल में सबसे महत्वपूर्ण और फलदायी पूर्णिमा मानी जाती है। बता दें कि इसके साथ ही इस पावन तिथि पर कबीरदास जयंती एवं वट पूर्णिमा व्रत जैसे पर्व भी मनाए जाते हैं, जिसकी वजह से इसका महत्व और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। दोस्तों, संयोग देखिए कि इस बार ये पूर्णिमा शुक्रवार के दिन पड़ रही है। शुक्रवार दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि माता लक्ष्मी जी का दिन कहलाता है और जिस व्यक्ति पर भी माता लक्ष्मी जी की कृपा हो जाए उसका तो मानिए भाग्य ही चमक जाता है। क्योंकि दोस्तों, जब माँ लक्ष्मी किसी से प्रसन्न हो जाती हैं तो वह छप्पर फाड़ कर देती हैं। और दोस्तों, यह पूर्णिमा का दिन तो माता लक्ष्मी जी का सबसे प्रिय दिन भी होता है। तो ऐसे में यदि आप इस दिन माता लक्ष्मी जी का प्रिय मंत्र ओम महालक्ष्मी नमो नमः, ओम महालक्ष्मी नमो नमः, इस मंत्र का यदि आप माता लक्ष्मी जी के आगे बैठकर 21 बार जाप करें तो माँ की कृपा आप पर भी बन जाएगी। दोस्तों, कहते हैं कि ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन सच्चे मन से पूजा आराधना करने से इसी जन्म में मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। दोस्तों, आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यह पूर्णिमा बहुत ही ज़्यादा खास और महत्वपूर्ण रहने वाली है, क्योंकि दोस्तों इस दिन 70 सालों के बाद एक विशेष महासंयोग बन रहा है। दोस्तों, बता दें कि इस दिन साल का दूसरा और सबसे लंबा चंद्र ग्रहण भी लग रहा है, जो कि दोस्तों उपछाया चंद्र ग्रहण होगा। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस प्रकार के चंद्र ग्रहण को माघ चंद्र ग्रहण कहते हैं, क्योंकि इस ग्रहण में चंद्रमा का कोई भी हिस्सा नहीं छिपेगा, बल्कि इस बार का चाँद मटमैला सा दिखेगा। बता दें कि यह ग्रहण 5 जून की रात में शुरू होगा। 5 जून की रात ग्यारह बजकर सोलह मिनट से यह ग्रहण शुरू होगा और इसकी समाप्ति 6 जून रात्रि दो बजकर बत्तीस मिनट पर होगी और रात बारह बजकर चौवन मिनट पर ये अपने पूर्ण प्रभाव में होगा। ग्रहण काल की कुल अवधि 3 घंटे 15 मिनट की होगी। दोस्तों, बता दें कि चंद्र ग्रहण और पूर्णिमा के विशेष संयोग की वजह से आप इस दिन कई सारे उपाय करके अपनी किस्मत को चमका सकती हैं। इस दिन माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु के पूजा का भी विधान होता है और इस दिन माता लक्ष्मी जी की खासकर आराधना करने से जीवन में आपकी कभी भी खुशियों की कमी नहीं होगी। यदि आपके जीवन में कोई भी परेशानी चल रही है तो दोस्तों आप इस दिन माता लक्ष्मी जी के आगे एक तेल का दीपक ज़रूर जलाएं और आपकी जो भी मनोकामना है उसे आप मन ही मन माता रानी को बोल दीजिए। इसके बाद आप माँ लक्ष्मी जी की आरती करिए। दोस्तों आपकी वह मनोकामना माता रानी ज़रूर पूरी कर देंगी। दोस्तों बता दें कि इस पूर्णिमा के दिन कई सारे शुभ संयोग के बनने से कुछ राशि वालों को भी बेहद लाभ हो सकता है। इन राशियों और होने वाले लाभ के बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो आपसे अनुरोध है कि आप इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखिए। दोस्तों आपको बता दें कि माता लक्ष्मी जी की कृपा से अब इन राशि वालों का भाग्य खुलने वाला है, जिसकी वजह से अब इनके सभी दुखों का अंत हो जाएगा। इनके जीवन में अब अच्छा समय आने वाला है। आप लोगों को नौकरी के क्षेत्र में अच्छा पद हासिल हो सकता है। आप लोग आने वाले समय में अच्छी प्रगति को हासिल करने वाले हैं। कुछ नया सीखने का प्रयत्न भी आप कर सकती हैं। साथ ही कोई बड़ा कदम भी आपको आने वाले दिनों में उठाना पड़ सकता है। इसलिए आप जो भी कुछ करें उसे सावधानी पूर्वक और सोच समझ कर ही करें। आपकी मेहनत का परिणाम आपको आने वाले समय में अवश्य मिलने वाला है। जो भी आपके पुराने रुके हुए कार्य थे वे सब अब आसानी से पूरे होने वाले हैं। बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आप लोग बेकार की बातों में अपना कीमती वक्त बिल्कुल भी बर्बाद ना करें। दोस्तों आपको बता दें कि हम यहाँ पर जिन राशि वालों की बात कर रहे हैं वे राशियाँ हैं वृषभ राशि, मकर राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि और कुंभ राशि। दोस्तों आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट में सच्चे दिल से जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिख दें और इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दें। साथ ही साथ इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर कर दें।